बिहार में एबीपी न्यूज की खबर के बाद सियासी हलचल बहुत तेज है। कल हमने आपको इसी समय Lalu Yadav के कथित वायरल ऑडियो पर एक रिपोर्ट दिखाई थी, जिसमें Lalu Yadav पर बीजेपी विधायक को मंत्री पद का लालच देने का आरोप लगाया गया था। और देखिए, ठीक 24 घंटे के बाद इसी मामले में 24 घंटे के अंदर Lalu Yadav पर पटना के निगरानी थाने में एफआईआर दर्ज हुई है और Lalu Yadav को सरकारी बंगले से अब अस्पताल की पेइंग वार्ड में शिफ्ट कर दिया गया है। चारा घोटाले में सजा काट रहे लालू अब तक रिम्स निदेशक के सरकारी बंगले में रह रहे थे, लेकिन एबीपी न्यूज पर खबर दिखाए जाने के बाद इस मामले में 24 घंटे में एफआईआर दर्ज हो जाती है और Lalu Yadav को सरकारी बंगले से अब अस्पताल की पेइंग वार्ड में वापस शिफ्ट कर दिया गया है। ये वो एफआईआर की कॉपी भी हम आपको दिखा रहे हैं जो एफआईआर Lalu Yadav पर दर्ज कराई गई है। बीजेपी के विधायक ने आरोप लगाया कि Lalu Yadav ने उनको फोन किया और मंत्री पद का लालच दिया और स्पीकर के चुनाव से विधानसभा से एब्सेंट होने के लिए कहा। ये आरोप बीजेपी विधायक की तरफ से लगाए गए और एफआईआर में भी ये तमाम बातें लिखी गई हैं। और एबीपी न्यूज पर हमने यह खबर कल शाम आपको इसी समय सात का पंच में दिखाई थी और उसके बाद 24 घंटे के अंदर Lalu Yadav के ऊपर एफआईआर दर्ज हो गई है। क्या कुछ बीजेपी विधायक ने कहा था, एक बार वो आपको सुनवाते हैं।
पब्लिक सर्वेंट को प्रलोभन देना, पब्लिक सर्वेंट को अपने कर्तव्यों से को निर्वहन करने में बाधा पहुंचाना, उनको कर, नहीं, उनका अपना कर्तव्य नहीं करने के लिए प्रोत्साहित करना, ये ये आता है, करप्शन का मामला है, ये प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट में आता है। तो हम लोग निगरानी थाना में गए हैं और ये हम लोगों ने अपने पार्टी में विमर्श किया, सरकार में विमर्श किया, अपने जो लीगल एडवाइजर हैं, लॉ एक्सपर्ट हैं, उन लोगों से कहा कि बनता है, मामला बनता है, हम लोग लोकतंत्र के मंदिर में हैं, तो लोकतंत्र की रक्षा के लिए तो कानून का दरवाज़ा खटखटाएं, वहाँ जाकर उनको शिकायत एफ I R दर्ज कराएं।
और देखिए, पटना से प्रकाश कुमार इस वक्त जुड़ गए हमारे साथ पूरी जानकारी लेकर। प्रकाश, मुझे एक बात बताइए, जो कॉल का बवाल शुरू हुआ ये भारी पड़ गया Lalu Yadav पर?
बिल्कुल, ये जेल से जो खेल चल रहा था, इतना ही नहीं पूरे चुनाव में वो आराम से सारे कैंडिडेट से बात करते थे, यहाँ तक कि कुछ पत्रकारों से भी वो सीधा संपर्क में रहते थे। और अब जबकि एबीपी न्यूज़ ने दिखाया कि किस तरह से वो लगातार फोन पर एक विधायक, जो बीजेपी के विधायक है ललन पासवान, उनको मंत्री पद का लालच दे रहे थे और उनसे कह रहे थे कि अगर स्पीकर के चुनाव में वो एब्सेंट हो जाते हैं तो उनको मंत्री पद दिया जा सकता है। ये मामला आगे बढ़ चुका है और इस मामले में उनके खिलाफ में एफआईआर दर्ज करा दी गई है ललन पासवान के द्वारा पटना के निगरानी कोर्ट में। अब इस पर जांच होगी और फिर आगे की कार्रवाई होगी कि प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट के तहत किस किस धाराओं में इनके खिलाफ में कार्रवाई होती है। वहीं दूसरी तरफ Lalu Yadav को रिम्स में शिफ्ट कर दिया गया है। जिस डायरेक्टर यानी रिम्स के डायरेक्टर के बंगले, कैली बंगले में वो रह रहे थे, आराम से रह रहे थे, कहने को वो जेल में थे, कैदी थे, लेकिन खुलेआम आराम से वो दिख रहे थे। कई बार फोटो में भी दिखा है, वीडियो में भी दिखा है, मोबाइल फोन से बात करते हुए। उनके साथ तमाम सेवादार भी रहते थे और आने जाने वालों पर कोई रोक टोक नहीं थी। इस पर भी कोर्ट ने संज्ञान लिया था और वहां के जेल आईजी से रिपोर्ट भी मांगी थी।
तो ऐसे में रिम्स में वापस वो चले गए हैं, लेकिन मामला यहीं खत्म नहीं होगा, बल्कि आगे की भी कार्रवाई होगी।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।